पाच्वी चरण के मद्दान से पहले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी महराष्ट पहुँचे उन्होंने नासिक और डिंडोरी में जनसबा को समोधित किया डिनोरी में प्रधान मंतरी ने कहा कि हमारी सरकार में विकास और कल्यान कारी उजनाव में धर्म को नहीं देखा जाता क्या कुछ बोले प्रधान मंतरी जी आप भी सुनिए सबतस्रंगी मातेला आणी नाशिकच्या प्रभूस्री राम चंद्राना नमन करतो कलकाशी में मैंने बाबा विश्वनात और काल भैरव का आशिरवाद लेकर नामांकन किया और आज यहां त्रम्बकेश्वर की धर्ती पर हूं बगवान कालाराम की धर्ती पर हूं मैं सभी को प्रणाम करता हूं साथियों आपकी सेवा यही मेरे जीवन का सबसे बड़ा लक्ष है आपने पिछले दस साल में मेरा काम देखा है और अब मैं आपके पास आज आशिरवाद मांगने के लिए आया हूं तीसरे कारिकाल के लिए आशिरवाद मांगने आया हूं विक्सित भारत बनाने के लिए आशिरवाद मांगने के लिए आया हूं साथियों एंडिये गड़बंदन को कितनी बड़ी जीत मिलने जा रही है इसका पता यहां इंडिये गड़बंदन के एक बड़े नेता की बातों से भी पता चलता है वो जानते हैं कि इंडिये गड़बंदन का जो मुख्य दल है कॉंग्रेस वो कॉंग्रेस इतनी बूरी तरह हार रही है इतनी बूरी तरह हार रही है कि उनके लिए मान्य विपक्ष बनना भी मुश्किल है और इसलिए इसलिए यहां के जो नेता है इंडिये अलाइंस के यहां मतलब नासिक के नहीं माराश्टर के उन्होंने सभी छोटे छोटे डल जो है इन डलों को यह सुजाव दिया है कि चुनाव समाप्त होने के बाद इन सभी छोटी पार्टियों ने कॉंग्रेस में मरजर कर देना चाहिए यह अपनी अपने शटर बंद कर देने चाहिए क्योंकि उनको लगता है कि अगर यह सभी दुकाने उस दुकान में मिल जाएगी तो शायद शायद इतना नंबर हो जाए ताकि वो मान्य विपक्ष बन जाए यह हाल है इनका साथियो यह नकली शिवसेना नकली राष्चवादी पार्टी इसका कॉंग्रियस में बिले होना पक्का है और जब यह नकली शिवसेना का कॉंग्रियस में बिले हो जाएगा मुझे सबसे जादा याद बाड़ा साब ठाकरे के आएगी क्योंकि बाड़ा साब जी कहते थे जिस दिन लगा कि शिवसेना कॉंग्रियस बन गई है उस दिन शिवसेना आप समाप्त कर दूँगा मतलब अम नकली शिवसेना का अता पता भी रहने वाला नहीं है और मुझे लगता है यह जो विनास हो रहा है कि बाड़ा साब को सबसे ज़्यादा दुखी करता होगा साथ क्यों नकली शिवसेना ने बाड़ा साब के हर सपने को चूर चूर कर दिया है बाड़ा साब ठाकने का सपना था अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्मान हो बाड़ा साब का सपना था जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 खत्ब हो ये सपना पूरा हुआ लेकिन इस से सबसे ज़्यादा चीड ये नकली शिवसेना को हो रही है कॉंग्रेस ने प्राण प्रतिष्टा के निमंत्रन को ठोकर मारी नकली शिवसेना ने